ओम शांति। ओम शांति। ओम शांति। बाबा ने हम सबको स्मृति दिलाई, तुम कितने महान थे, विश्व पर राज करते थे, डबल क्राउंड थे, कितनी ज़्यादा पवित्रता थी तुम्हारे अंदर, तुम्हारे चेहरों से कितना तेज और नूर झलकता था। क्या हमें स्मृति आ गई? कितने महान थे हम, महान देवता, संपूर्ण पवित्र। हमें यदि ये स्मृति रहेगी तो हमारी महानताएँ भी बढ़ती जाएँगी, हमारी पवित्रता भी बहुत बढ़ती जाएगी। अपनी पवित्रता को बढ़ाने के लिए देखो बाबा ने हमें क्या क्या याद दिलाया। बाबा ने कहा, जैसे आसमान में कोई तारा ज़्यादा चमकता है, तुम आत्माएँ जब परमधाम में थे तो तुम बाप के बहुत समीप थे और बहुत पवित्र होने के कारण तुम्हारी चमक सबसे ज़्यादा थी। फिर तुम नीचे उतरे तो सतयुग के आदि में तुम्हारी चमक सबसे ज़्यादा थी। भक्ति में तुम्हारी पूजा होने लगी, तुम्हारे चेहरों को देखकर ही पाप आत्माएँ, अपवित्र आत्माएँ भी पवित्र होने लगी। इतनी पवित्रता की शक्ति तुम्हारे अंदर थी। ब्राह्मण बने हो, Brahma के बच्चे पवित्र, फिर फरिश्ते बनेंगे संपूर्ण पवित्र, संपूर्ण पवित्र बनकर ही घर जाएँगे। तो पवित्रता तो हमारे साथ साथ चली आती है। ये सब चीज़ें हम याद करेंगे ना अपने ये ऐसे पाँचों स्वरूप, तो पवित्रता बहुत बढ़ जाएगी। जिन लोगों को पवित्रता कठिन पड़ती है, उनको कठिन पड़ती है जिनका पुराना जीवन बड़ा विकारों में रहा है, गंदगी जिन्होंने बहुत की है, जिनके संस्कार बहुत तामसिक थे, दुनियावी थे। अब उन, उन्हें यदि संपूर्ण पवित्र बनना है तो इन पाँचों स्मृतियों को लाएँ जिसको बाबा पाँच स्वरूपों का अभ्यास सिखाते हैं। तो बाबा कहते हैं, मैंने तुम्हें कल पहले राज तिलक दिया था। हम ये सीन बनाया करें, बाबा हमारे सामने हैं और हमें मस्तक पर राज तिलक दे रहे हैं। मैंने तुम्हें ऐसा देवता बनाया था। तो इसका अभ्यास कर लें जिनको अपनी पवित्रता बहुत बढ़ानी है।
वो दिन में आठ बार ये अभ्यास कर लें, हर घंटे में एक बार कर लें, बहुत अच्छा होगा, सारा व्यर्थ समाप्त हो जाएगा। व्यर्थ से आप मुक्त हो जाएँगे, देह के आकर्षण समाप्त हो जाएँगे। यहाँ की सब बातें आपको छोटी छोटी प्रतीत होती रहेंगी। अगर ऐसी स्थिति नहीं होती तो हर छोटी बात भी बड़ी लगती है। मनुष्य को अपने में विश्वास नहीं होता, आत्मविश्वास चला जाता है कि हम तो संपूर्ण पवित्र नहीं बन पाएँगे, स्थिति डावाडोल हो जाती है। परंतु हम थे, हमने अनेक बार माया को जीता है, हमने अनेक बार इस काम महाशत्रु को जीता है। ये स्मृति हमारे अंदर बहुत दृढ़ हो जानी चाहिए तो इसके जीतने की शक्ति फिर से इमर्ज हो जाएगी। और अगर हम ढीले संकल्प रखेंगे, लगता है हम तो माया को नहीं जीत पाएँगे, हमारा साथी तो साथ नहीं देता, हमारे संस्कार तो बड़े कड़े हैं, बड़े दूषित हैं। ये सोचने से हमारा मनोबल गिरता जाएगा, हमारी आंतरिक शक्तियाँ क्षीण होती जाएँगी, हार होती जाएगी। लेकिन हमें तो विजय प्राप्त करनी ही है, विजय तो हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। ये संकल्प बहुत दृढ़ता से अपने अंदर धारण कर लें और बाबा से प्रतिज्ञा कर लें। देखिए, ये प्रतिज्ञा रोज करनी है आपको, प्रतिज्ञा को अपनी रिवाइज करना है और ये संकल्प करना, भगवान को वचन दे रहे हैं, भगवान से प्रतिज्ञा कर रहे हैं, किसी मनुष्य से नहीं। वचन देकर वापस नहीं लेना है, प्रतिज्ञा करके तोड़ना नहीं है, कुछ भी क्यों न हो जाए, हमारी प्रतिज्ञा अटल रहेगी, अचल रहेगी, कोई उसे तोड़ नहीं सकेगा, हिला नहीं सकेगा। बस बुरे संग से बच के रहें, खान पान शुद्ध करें, तो ये श्रेष्ठ स्मृतियाँ आपको संपूर्ण पावनता की राह पर सुदृढ़ता पूर्वक आगे ले चलेंगी। ओम शांति।